नमस्कार, आर BHARATA TV channel में स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ शमा प्रवीण, जहां बिहार से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर दिखाते हैं आपको, जन सरोकार से जुड़े मुद्दे भी उठाते हैं। तो चलिए देखते हैं आज की कुछ खबरें, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।
नमस्कार, देख रहा है इंडिया, बोल रहा है मीडिया में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं आर BHARATA TV चैनल, मैं हूं आपके साथ अक्षय बच्चन जेपी। इस वक्त मैं रोहतास जिला के विक्रमगंज अनुमंडल के वासुगंज में मैं उपस्थित हूं और यहां पर उपस्थित होने के कारण है कि अभी यहां पर विक्रमगंज में लोकतंत्र के महापर्व शुरू होने वाला है। लोकतंत्र के महापर्व शुरू होने से पहले यहाँ पर जितने भी प्रत्याशी हैं वो अपने अपने जनसंपर्क में लग चुके हैं, क्योंकि लोकतंत्र के जब महापर्व शुरू होगा उस वक्त संपर्क में लगने से किसी से पहचान नहीं हो सकती है, किसी को हम समझा नहीं पाएंगे। इसलिए अभी लोकतंत्र के महापर्व शुरू होने से पहले आप देख रहे हैं कि यहाँ वासुगंज में कुछ हमारे साथ लोग जुड़ चुके हैं जो कि यहाँ के लोगों को समझा रहे हैं, बतला रहे हैं कि विकास किस तरह से अपने क्षेत्र के करवाना है। पहली बार जनता के हाथ में नगर परिषद के विकास कराने का हक मिला है, क्योंकि अब जनता चुनेंगी अपने चेयरमैन, वार्ड और उप चेयरमैन, और जनता ही करवाएंगे अपने पूरे क्षेत्र के विकास। तो चलिए उसी में से कुछ उम्मीदवार मेरे साथ जुड़ चुके हैं और यहाँ पर काफ़ी भीड़ है। और चलिए मैं जानकारी लेने का प्रयास करूंगा, कुछ जानने का प्रयास करूंगा कि यहाँ पर इस गांव में क्यों आए हैं ये लोग, और इस गांव के लोग से भी मैं जानूंगा कि इन लोग क्या चाहते हैं, किस तरह से विकास करवाना चाहते हैं, कैसे प्रत्याशी को चाहेंगे। हमारे साथ इस गांव के लोग जुड़ चुके हैं। ताकि कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं?
कहाँ जा रहे हैं?
हाँ?
घर जा रहे हैं।
इधर घर है।
तो किधर है?
कहाँ से आ रहे हैं?
खेता से।
खेता से। और अभी लोकतंत्र के महापर्व शुरू होने वाला है आपके विक्रमगंज में,
हाँ, पर्व तो शुरू होने वाला है।
और जितने भी इस पर्व के अखाड़े में उतरने वाले प्रत्याशी हैं सब दूर टू दूर लोगों को, लोगों तक जा करके संपर्क बना रहे हैं।
एकदम संपर्क बना रहे हैं, सभी लोग तो आइए रहे हैं, जा रहे हैं, घूम रहे हैं।
आइए रहे, जा रहे हैं, पता ला रहे हैं।
हाँ, बता।
और किस तरह के प्रत्याशी चाहिए आप लोग को?
हम लोग को प्रत्याशी वही चाहिए ना जो शहर का विकास करे, गौरव करे, शहर को सुंदर और स्वच्छ बनाए।
मतलब विकास चाहिए।
तब विकास चाहिए।
पहला बार आप लोगों को एक हक मिला है जो कि पहले था कि वार्ड जो थे वो लोग चेयरमैन के चुनते थे, लेकिन अब जनता के हाथ। और अभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले मैं आपका परिचय जानूंगा। परिचय नीचे कीजिए।
मेरा नाम राजा पटेल उर्फ राजा जितेंद्र कुमार है। मैं अभी नगर परिषद विक्रमगंज का वार्ड पार्षद हूँ, वार्ड नंबर तेरह का।
वार्ड नंबर तेरह का वार्ड पार्षद हैं। अब किस लिए इस मैदान में उतरे हुए हैं?
सबसे पहले मीडिया के लोग और समस्त नगर परिषद के लोगों का हमारा प्रणाम है। मैं नगर परिषद में जब वार्ड पार्षद हूँ अभी वर्तमान, मैं देखा कि हमारे जो ऊपर होते हैं, कोई भी कार्य हम लोग फ्री नहीं कर पाते हैं। जैसे मैं अभी यहाँ सिकरिया और बासुगंज में आया तो देखा कि यहाँ रोड की स्थिति भी जर्जर है। शहर से यहाँ आने में पाँच मिनट का रास्ता है, लग जाता है आधा घंटा। थाना चौक से भी हम लोग आते हैं तो वही स्थिति है। और बहुत सारे नेता, बहुत सारे चेयरमैन, बहुत लोग यहाँ के वादा करके चले जाते हैं और काम कुछ भी नहीं होता है।
चिन्ह मिलेगा, उसके बाद जब हक मिलेगा इन लोगों को भरपूर सपोर्ट किसको ये लोग कर रहे हैं, वो आपको ठीक ईवीएम का बटन जिस दिन दबेगा और जिस दिन ईवीएम के पिटारा खुलेगा उस दिन चाहे वो उस दिन देखने को मिलेगा कि जनता किसको पहनाती है ताज और कौन चलाता है अपने इस नगर के राज को। अभी मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं लगातार अपडेटिंग आपको दिखलाने का प्रयास करूंगा।
दर्दनाक और दयनीय थी, बरसात में वही दिक्कत होता था। मैं जब वार्ड पार्षद बना तो पूरी अपनी ताकत लगा के जितना हो सके मैं अपने वार्ड को सुंदर बनाया और शहर के लोगों का भी मैं कार्य करता हूँ। और मैं इसी उम्मीद से कि मैं अगर इस शहर का अगर चेयरमैन बनूँ तो अपने पूरे नगर परिषद के अंतर्गत आने वाले कार्य को पूरा कर सकूँ। ये लोगों को कहना नहीं पड़े कि हमारे गांव की स्थिति ये है। मैं घूम घूम देखा करता हूँ कि कहाँ क्या परेशानी है, किनका पेंशन नहीं है, किनके साथ राशन की प्रॉब्लम है। मैं इन सब बातों को हल करने के लिए इस मैदान में उतरा हूँ। और आज मैं अपने शुरुआत इस सिकरिया गांव जो हमारे बगल में हमारे वार्ड से सटा है, वहाँ से मैं अपना शुरुआत किया और सारे गार्जियन, ये गार्जियन लोगों का मैं आशीर्वाद लेने के लिए निकला हूँ।
आज शुरुआत किए हैं इसी गांव से, ताकि ये नगर परिषद के एक गांव है जिसका नाम वासुगंज है और यहीं से शुरुआत किए हैं। यहाँ से ये आशीर्वाद लेने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। यहाँ यहाँ पर सबसे पहले एक व्यक्ति मेरे साथ जुड़ चुके हैं, ताकि इनके ड्रेस से ही लगता है कि ये ग्रामीण जनता है। और ग्रामीण जनता, आपका नाम क्या है?
डिग्री सिंह।
डिग्री सिंह, कहाँ के रहने वाले हैं?
बासुगंज।
अभी आपके गांव में कुछ लोग आए हुए हैं।
जब तक नगर परिषद का चुनाव हो रहा है हम ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं।
अच्छा, ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं।
जी हाँ।
तो कब मतलब अच्छा महसूस कीजिएगा आप?
कोई बदलाव होगा नया चेहरा में, आप विकास होगा तब हम समझे कि ठीक है।
अच्छा, आपको विकास चाहिए या चेहरा चाहिए?
दोनों चाहिए।
दोनों चाहिए।
हाँ, पुराना चेहरा तो हम ठगा हुआ महसूस कर कर ही लिए हैं।
हम्म।
कोई नया नया चेहरा आएगा तब न विकास होगा।
चलिए, जनता की बात अपने अपने होती है, क्योंकि जनता कुछ भी कहेंगे, क्योंकि जनता को विकास।